हमारे साथ बात करने के लिए भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता gaurav bhatia साहब। गौरव जी, कर्नाटक में जिस तरह से एसडीपीआई ने कांग्रेस का समर्थन करने की घोषणा की है, क्या आपको लगता है कि एक तरह से भाजपा को घेरने का प्रयास हो रहा है कर्नाटक में?
देखिए, सौ गीदड़ जो कि देश विरोधी गतिविधियां करते हैं मिलके भारतीय जनता पार्टी का क्या बिगाड़ेंगे जिसको कन्नडिगा आशीर्वाद दे रहे हैं। कमल खिलेगा, ऐतिहासिक जीत भारतीय जनता पार्टी की होगी। लेकिन दुखद यह है, संविधान को तार-तार करके एक तरफ भारतीय जनता पार्टी का विकास का एजेंडा, दूसरी तरफ केवल सांप्रदायिक एजेंडा। नकाब कांग्रेस का उठा, चेहरा निकला घिनौना। नफरत भगवान बजरंग बली के लिए, नफरत हिंदुओं के लिए, और किसको गोद में बैठाया? एसडीपीआई, पीएफआई के साथ इतना प्यार और हिंदुओं से इतनी नफरत। ये आज एक बड़ा सवाल है और नहीं भूलना चाहिए। पीएफआई के मुकदमे वापस लेने वाला कौन था? सिद्धारमैया। सिद्धारमैया पीएफआई के साथ पिछले असेंबली चुनाव में भी सांठगांठ करके उनके मुकदमे वापस लेते हैं, और इस बार अब एसडीपीआई भी कहती है कि हमें तो कांग्रेस से इलू इलू है।
तो क्या, तो क्या ये कांग्रेस माहौल खराब करने की कोशिश कर रही है पूरे कर्नाटक मामले को कम्युनल रंग देने की कोशिश कर रही है?
देखिए, ऐसा है, मैं एक ही बात कहूंगा कि पीएफआई वो संगठन है जो कि भारत में संवैधानिक दृष्टि से, कानूनी दृष्टि से बैंड है। उसकी तुलना आप बजरंग दल से करते हो, और क्यों करते हो मैं आपको बताता हूं। एक सोच कांग्रेस पार्टी की है जिसमें राहुल गांधी सिद्दीकी कप्पन से मिलने जाते हैं, उसके परिवार से मिलने जाते हैं। वो कांग्रेस पार्टी के हेडक्वार्टर में आविष्कार करते हैं हिंदू टेरर। आप जानते हैं किस तरह से आरएसएस की तुलना मुस्लिम ब्रदरहुड से की जाती है। हिंदुत्व को कहा जाता है कि आईसिस और बोको हरम जैसा है। आज वो विष कांग्रेस पार्टी का बाहर आ गया है। और बजरंग दल ने क्या मांगा? उन्होंने कहा अयोध्या में भव्य राम मंदिर बने, कांग्रेस उसका विरोध करती थी। बजरंग दल ने कहा गाय हमारी माता है, इसको काटा नहीं जाना चाहिए, जो संविधान अनुच्छेद 48 कहता है। नीरज जी, बजरंग दल ये कहता है कि आप किसी भी व्यक्ति का धर्मांतरण धोखे से, कपट से और जोर लगा के नहीं करवा सकते हैं। हम कानून लाए कर्नाटका में।
सर, अब तो छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भी कह रहे हैं कि जरूरत पड़े तो छत्तीसगढ़ में भी बजरंग दल पर बैन लगेगा।
देखिए, ऐसा है, ये तो सवाल कांग्रेस पार्टी से पूछा जाना चाहिए कि आपकी सरकार छत्तीसगढ़ में है, राजस्थान में है, आपकी सरकार हिमाचल में है, झारखंड में भी आपकी सरकार है, वहां क्यों नहीं आपने बैन लगाया? सवाल यह भी पूछा जाना चाहिए, 2004 से 2014 के बीच में आपने क्यों नहीं बैन लगाया? और सवाल यह भी पूछा जाना चाहिए कि आप कर्नाटका में भी सत्ता में थे, आपने पीएफआई के आतंक के केसेस तो वापस लिए, मर्डर के केसेस तो वापस लिए, लेकिन बैन तब नहीं लगाया। तो ये केवल नफरत फैलाने का एक प्रयास है। और जो प्रश्न मैंने आपके चैनल के माध्यम से उठाया है, किसी कांग्रेसी में इतना मादा नहीं है कि उसका जवाब दे दे।
सर, कांग्रेस कह रही है कि आप लोगों के पास इश्यूज नहीं, इसलिए आप लोग आप लोग सांप्रदायिकता फैला रहे हैं। ये प्रियंका गांधी का बयान है कि आप लोगों के पास इश्यूज नहीं, इसलिए आप बजरंगबली का नाम यूज कर रहे हैं।
अच्छा, देखिए, ऐसा है, श्री नरेंद्र मोदी जी की तमाम रैली हुई, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने संकल्प पत्र जारी किया। उनके पास 25 साल की जो विजन है उसको हमने जनता के बीच में रखा। कांग्रेस में 25 दिन की विजन नहीं है। हमने बताया कैसे हमने रिपोर्ट कार्ड में आईटी धारवाड़ दिया। आजादी के बाद कांग्रेस सत्ता में रही, केंद्र में भी प्रदेश में नहीं दे पाई, दे के दिखाया डबल इंजन की सरकार ने। हमने बताया वंदे भारत एक्सप्रेस कैसे कर्नाटका में चल रही है। हमने बताया साढ़े बारह करोड़ टीके कोविड के समय में लगे, चार करोड़ लाभार्थी हैं जिनको दो साल राशन मिला। हमने आगे अपने संकल्प पत्र में बताया है कि हम कर्नाटका को कैसे नंबर वन स्टेट भारत में बनाएंगे। कांग्रेस पार्टी क्या नहीं लाई कि जो मुसलमानों को आरक्षण मिल रहा था उसकी बहाली करेगी जो गैर संवैधानिक है। आप अनुच्छेद 14, 15, 16 पढ़िए। हमने यूसीसी की बात करी जो संविधान की मूल भावना के तहत है, अनुच्छेद 44। राहुल गांधी में इतना दमखम है, एक शब्द बोल दे, नहीं बोलेंगे। हमने जो बात करी है, हमने पीएफआई पर बैन लगा के दिखाया है, क्योंकि राष्ट्र सुरक्षा सर्वोपरि, राष्ट्र सर्वोपरि, लेकिन उसकी तुलना बजरंग दल से कर देते हैं मैनिफेस्टो में। कौन सांप्रदायिक बना रहा है?
गौरव जी के अंतिम सवाल, चूंकि हिंदूवादी संगठन बजरंग दल और विश्व हिंदू परिषद ने पूरे कर्नाटक में हनुमान चालीसा का पाठ करने का आयोजन किया है कल शाम सात बजे, तो भारतीय जनता पार्टी भी उसमें शामिल हो रही है।
देखिए, हमारी अटूट आस्था भगवान राम और अंजनी पुत्र हम हनुमान जी में है, और जो हमारे कार्यकर्ता हैं बिल्कुल हनुमान चालीसा का पाठ क्यों नहीं करेंगे? हमारी आस्था का विषय है। आप हमारी आस्था पे चोट करेंगे और आपको लगता है कि हिंदू समाज चुप रहेगा, ऐसा नहीं है।
बात करेंगे। gaurav bhatia जी थे जो साफ तौर पर कहेंगे आप हमारी आस्था पे चोट करेंगे और हम चुप रहेंगे, ऐसा हो नहीं सकता। कैमरामैन निखिल रस्तोगी के साथ नीरज पांडे, ABP news, Bengaluru.